श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। तेईस तारीख को है पौष मास की अमावस्या। जी हाँ, और 2022 की इस साल की आखिरी अमावस्या है और हम चाह रहे हैं कि नए साल में सब कुछ अच्छा अच्छा हो, तो इस, इस अमावस्या आप इस उपायों को जरूर कीजिएगा। बहुत अच्छे उपाय है मनोकामना पूर्ति के लिए, धन की प्राप्ति के लिए, घर में बच्चों का विवाह नहीं हो रहा है उसके लिए, पूरी समस्याओं के लिए इन उपायों को आप जरूर कीजिएगा। बहुत अच्छे उपाय और आखिरी मौका हमें मिला है। अगर आप लोग शिवरात्रि पर प्रदोष पर उपाय नहीं कर पाए तो कोई बात नहीं, अमावस्या है हमारे पास, इस अमावस्या इन उपायों को आप जरूर कीजिएगा। चलिए वीडियो शुरुआत करते हैं। तो स्वागत है Moditi official चैनल पर। आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और comment में एक बार जरूर लिखिएगा कि बोल बम का नारा है, बाबा एक सहारा है। चलिए वीडियो शुरुआत करते हैं। तो पहला उपाय देखिए, पहला उपाय, अगर आपको ऐसा लग रहा है कि आपके पितृ नाराज है आपसे, आपको पितृदोष लगा हुआ है, या हमें ऐसी शंका है कि पितृदोष के कारण हमारा कोई कार्य अटका पड़ा हुआ है और वह कार्य हमारा होता ही नहीं, हम बहुत परेशान हो गए हैं, थक से गए हैं, बच्चों का विवाह नहीं हो पा रहा है घर के अंदर, बच्चों की नौकरी नहीं लग पा रही है, बहुत प्रयास कर लिया है, हमारा नया मकान नहीं ले पा रहे हैं हम लोग, तो इस उपाय को आप जरूर कीजिएगा। क्या करेंगे देखिए, आपको चाहिए एक बेलपत्री। जी हाँ, एक बेलपत्री लेंगे और हमें बनाना पड़ेगा थोड़ा सा पंचामृत। जी हाँ, पंचामृत कैसे बनता है तो पांच चीजों को मिलाकर पंचामृत तैयार किया जाता है। उसके अंदर सबसे पहले आता है दूध, फिर दही, फिर शहद, फिर घी और शक्कर। जी हाँ, एक बार सुन लीजिए फिर से, दूध, कच्चा दूध, दही, फिर शक्कर, घी, शहद, इन सबको पांचों को अच्छे से मिक्स कर लीजिए, फेंट लीजिए और पंचामृत तैयार कर लीजिए। अब देखो क्या करोगे, महादेव के मंदिर जाओगे, एक बेलपत्री जो आप लेके गए हैं उस बेलपत्री को महादेव की सबसे छोटी पुत्री, जी हाँ, महादेव की सबसे छोटी पुत्री माँ अशोक सुंदरी का जहाँ स्थान होता है, कहाँ पर होता है तो देख लीजिए वीडियो में, यहाँ पर एक मोटी सी लाइन होती है बीच में, यहाँ पर माँ अशोक सुंदरी का स्थान होता है। यहाँ पर आपको उस बेलपत्री को समर्पित करना है। पर ध्यान रखो, चिकना भाग नीचे की ओर आएगा और डंडी का भाग महादेव की ओर आएगा। आपको वीडियो में दिख रहा है, सेम ऐसी की ऐसी आपको बेलपत्री समर्पित करना है। बेलपत्री समर्पित करने के बाद आपको जो आप पंचामृत लेके गए उस पंचामृत को सबसे पहले जो आपने माँ अशोक सुंदरी पर बेलपत्री चढ़ाई है ना, उस चढ़ी हुई बेलपत्री के ऊपर ही आपको सबसे पहले चढ़ाना है पंचामृत। जी हाँ, पंचामृत चढ़ाया, थोड़ा पंचामृत बचा लेना, थोड़ा चढ़ा देना, थोड़ा बचा लेना। बचाने के बाद जो कटोरी में बचेगा पंचामृत, उस पंचामृत को महादेव के शिवलिंग के ऊपर आपको समर्पित करना है, अपने दिल की अभिलाषा, अपने दिल की कामना को बोलते हुए। अब आपने शिवलिंग के ऊपर पंचामृत समर्पित करा है तो शिवलिंग तो पूरी चिट्टी चिट्टी हो जाएगी, तो आप क्या करो, एक साफ लोटा जल लेके जाना और शिवलिंग के ऊपर वह भी समर्पित कर देना।
बस इतना सही है उपाय। इस उपाय को करने से आपके पितृ अगर भूखे हैं, प्यासे हैं तो तृप्त होंगे, और अगर आपका कार्य किसी पितृदोष के कारण अटक रहा है तो वह आपका कार्य अवश्य सक्सेस होगा ही होगा। तो बहुत अच्छा उपाय, अमावस्या का दिन है, इस उपाय को आप जरूर कीजिएगा। दूसरा उपाय देखिए, अगर आपके घर में बिल्कुल भी धन आ, आता तो है पर धन आता है और रुकता नहीं है, बहुत खर्चा होता है। खर्चा कहाँ होता है? फिजूल पैसा खर्चा हो रहा है, दवाइयों में पैसा जा रहा है, डॉक्टरों के पास पैसा लग रहा है, आए दिन कोई बीमार पड़ रहा है, कोई पुलिस केस बन जाता है तो वहाँ देना पड़ता है। आए दिन पैसा कहीं ना कहीं गलत चीज़ों में खर्चा होता ही जाता है और आप एक रुपया कमाते हो, सवा रुपया खर्च होता है, घर के अंदर पैसा रुकता ही नहीं है, आप बहुत परेशान हो गए हो। या फिर अगर आपका कोई ऐसा कार्य है जो संपन्न होता ही नहीं है तो ऐसी हालत में आप क्या करोगे? देखिए, इस उपाय को करना, एक बनाना दीपक लंबी बाती का, जी हाँ, लंबी बाती का दीपक बनाना और उसमें भरना है आपको घी, ठीक है। और उस दीपक को आपको अमावस्या के दिन शाम के समय, जी हाँ, शाम यानी कि पाँच बजे के बाद आपको अपने घर के आसपास जहाँ भी कुआं हो या तालाब हो या बावड़ी हो, जी हाँ, कुआं, तालाब, बावड़ी जो भी मिल जाए आपके घर के आसपास, वहां पर आपको इस दीपक को दक्षिण की ओर मुख कर कर, दक्षिण की ओर बाती का मुख कर कर आपको दीपक प्रज्वलित करना है अपने पितरों को याद करते हुए अमावस्या के दिन शाम के समय। पानी के अंदर बहाना नहीं है, साइड में कुएं में, तालाब में या साइड में आपको किनारे पर रख देना है दीपक, दक्षिण की ओर मुख कर कर। पर अगर आप कहो दीदी आपके आपके घर के आसपास कुआं, बावड़ी, तालाब नहीं है, सबके घर के आसपास नहीं होता है, तो ऐसे में क्या करो आप, आपके घर के आसपास पीपल का पेड़ तो होगा, बेलपत्री का पेड़ होगा या फिर वट वृक्ष का पेड़ होगा, तो उस तीनों पेड़ों के नीचे भी आप एक दीपक, तीनों में से किसी एक पेड़ के, तीनों पेड़ के नीचे नहीं, तीनों में से किसी एक पेड़ के नीचे दक्षिण की ओर मुख की बातें करते हुए आपके पूर्वजों का स्मरण करते हुए लगा दो। पर देखो अब कुछ लोगों के घर के आसपास भी पेड़ नहीं मिल पाते इन तीनों पेड़, तो आप ऐसी हालत में क्या करोगे, अपने ही घर में, जी हाँ, अपने ही घर में जहाँ आप रसोई के वहां पर आपका मटका, परिंडा, आप पीने के बर्तन रखते हो ना, वहां पर उस दीपक को लगा देना। पर ध्यान रखना, जब दीपक लगाओगे दीपक की बाती का मुख दक्षिण की ओर होना ही चाहिए। अपने पूर्वजों का स्मरण करो, उन्हें याद करो, क्षमा मांगो और ध्यान रखो झोली पसार के उनसे अपने दिल की कामना बोलना भूलना मत, अपने दिल की कामना बोलना, फिर आप देखना आपकी सारी समस्या दूर हो जाएगी। तीसरा उपाय, इस उपाय को भी आपको अमावस्या के दिन तो करना ही करना है। क्या करेंगे देखिए, सुबह जब अमावस्या के दिन आप उठो, प्रातःकाल जब आप उठोगे, स्नान वगैरह करने के बाद, जी हाँ, अमावस्या के दिन स्नान वगैरह करने के बाद आपको क्या करना है, एक चावल की कटोरी भरना है। जी हाँ, छोटी सी कटोरी में चावल भर लेना। पर स्नान करने के बाद सुबह उठोगे, स्नान कर लोगे, उसके बाद एक कटोरी में चावल भर लेना और उस चावल के ऊपर एक कपूर की बत्ती आप रख देना।
ठीक है, क्या करा? कटोरी में चावल भरा, उसके ऊपर कपूर की बट्टी रख दी। अब आप क्या करो, सुबह उठो अमावस्या के दिन, चावल कटोरी भरी, एक कपूर रखा और उस कटोरी को अपने घर के मुख्य द्वार पर, अपने घर के मुख्य द्वार पर साइड में सीधे हाथ तरफ़, सीधे हाथ से उस कटोरी को रख देना। और अगर आप बोलोगे दीदी सबसे बाहर हम रखेंगे, लोग टोकेंगे, रोक टोक करेंगे, अरे ये क्या रख दिया आपने, ये क्या रखा, ये क्या रखा, तो टोकना नहीं है। तो आप क्या करो, ऐसे में अपने घर के अंदर वाला जो गेट पड़े, एक चैनल गेट होता है, चैनल गेट के अंदर वाले गेट के वहां भी आप रख सकते हो। तो उस कटोरी को, चावल वाली कटोरी को उस पर कपूर रख के रख देना। ये आपने अमावस्या के दिन रख दिया। अब अगले दिन एकम के दिन सुबह उठना, आप ये अमावस्या की सुबह रख दिया, एकम के दिन उठना और एकम के दिन उठकर उस कपूर की बट्टी को उस चावल के ऊपर ही जलाना, कटोरी हिलाना मत, वहीं रख के वहीं वहीं जला देना कपूर को। कपूर जलाओगे तब जलाते हुए अपने पितरों का स्मरण करना, अपने दिल की जो कामना है वह बोलना, जो भी चीज़ें आपके घर की समस्या है, लड़ाई झगड़े होते हो घर के अंदर, पति पत्नी की नहीं बनती, सास बहू की नहीं बनती है, जो भी चीज़ें आपकी अटकी पड़ी हुई है सब कामना बोलकर उस कपूर को जला देना। जब कपूर जला दोगे तो चावल भी संग में जल जाएंगे। ठीक है, ये अपना उपाय हो चुका है। अब क्या करोगे, जो चले हुए चावल है उसको या तो चिड़िया पक्षी आपके छत के ऊपर आते तो वहां दे दो, या घर के आसपास कोई खेत खलियान है तो वहां पक्षियों को डाल दो, कबूतरों को डाल दो, चिड़ियाओं को डाल दो, बस इतना सही उपाय करना है। तो अमावस्या का दिन है, इस साल की आखिरी अमावस्या है, इस उपाय कर ही लेना, बहुत अच्छा मौका मिला है। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।